Major blows before the clash of Uzbekistan. तीन मेजर प्लेयर्स हमारे बाहर हो चुके हैं Uzbekistan वाले मैच से। कौन है वो तीन प्लेयर्स, कैसे वो बाहर हुए हैं, कौन है वो बताऊंगा इस वीडियो में। Hey guys, welcome back to my channel. And अगर आप चैनल पे पहली बार ही आए हो तो make sure you subscribe to this channel, क्योंकि यहाँ पे आपको इंडियन फुटबॉल पे डेली रिलेटेड वीडियोस मिलती रहती हैं। So make sure you subscribe यार। So less than 24 hours remaining for India versus Uzbekistan in AFC Asian Cup group stage group B, जिससे पहले काफ़ी एक बुरी न्यूज़ सुनने को आ रही है, क्योंकि लास्ट जो हमारा जो ट्रेनिंग सेशन होता है हमारा बिफोर एनी मैच, उसमें अगर आपके प्लेयर्स इंजर्ड हो जाएं तो आपके कोच को, आपके मैनेजमेंट को जल्दी से जल्दी जो क्विक डिसीजंस लेने पड़ते हैं, उसमें कई बारी गलत डिसीजंस लिए जाते हैं, हमने देखा है कई बारी। बट तीन हमारे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स बाहर हो चुके हैं। वेल, कौन है वो? सबसे पहले तो साहल अब्दुल समद बाहर हो चुके हैं Uzbekistan वाले मैच से भी, he is not fully fit. उसके बाद है अमरिंदर सिंह हमारे गोलकीपर जो कि इंजर्ड हो चुके हैं, एंड आज वो हमारे प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी आए थे विद इगोर स्टीमैच, जो प्री मैच प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है उसमें। And Lallianzuala Chhangte is also out from Uzbekistan clash. इन तीनों में सबसे बड़ा जो हमारे को हर्जाना भरने वाला एक इंजरी इशू है वो है लालियानज़ुआला छांगटे, क्योंकि उसकी हमारे को डिलीवरीज चाहिए थी, उसकी हमारे को पेस चाहिए थी, उसकी हमारे को ट्रिकरी चाहिए थी अगेंस्ट Uzbekistan, क्योंकि काफ़ी लाइवली थे छांगटे। अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया इतनी ज़्यादा बॉल पोजेशन नहीं मिली थी हमारे को, बट Uzbekistan के अगेंस्ट हमारे को ज़्यादा बॉल चाहिए थी एंड पेसी विंगर्स चाहिए थे हमारे को। ऑलरेडी आशिक करूनियन नहीं है स्क्वाड में। Now Lallianzuala Chhangte is also out from Uzbekistan clash. Plus एक और प्लेयर हमारा बाहर है इन तीनों के अलावा, जो कि अभी रिपोर्ट नहीं हो पा रहा है कि कौन वो प्लेयर बाहर है। तो टोटल चार प्लेयर्स हमारे बाहर हैं Uzbekistan वाले मैच से, जिसमें से तीन रिपोर्ट कर दिए गए हैं कि कौन-कौन बाहर है एंड एक अभी रिपोर्ट नहीं हुआ है। एंड ये स्पोर्ट्स स्टार पे जो उनके जर्नलिस्ट है उन्होंने रिपोर्ट करा है कि छांगटे, अमरिंदर सिंह एंड साहल तीनों के तीनों बाहर हैं ये। बट अब बात ये आती है कि हमारे प्लेयर्स एक मैच खेल के इतनी जल्दी इंजर्ड क्यों हो जाते हैं। अमरिंदर सिंह तो हमारे मैच खेले भी नहीं है, वो ट्रेनिंग सेशन में ही इंजर्ड हो रहे हैं। तो हमारे जो रिकवरी सेशंस है, हमारे जो मैनेजमेंट है, उसकी कहीं ना कहीं गलती तो है जो हमारे प्लेयर्स इतनी जल्दी रिकवर नहीं हो पा रहे। प्लस एक ये इशू मेरे को लगता है कि जो हमारे प्लेयर्स की फिजिक है वो काफ़ी डाउनग्रेड है एज़ कंपेयर टू Other physique other players and उनकी फिजिक अगर आप कोई भी नेशनल टीम उठा लो, सऊदी उठा लो, वियतनाम तक उठा लो, मलेशिया अगर आप और चाइना की उठा लो प्लेयर्स की फिजिक थोड़ी हमारे से बल्कि है। हमारे प्लेयर्स बहुत ही ज़्यादा दुबले पतले लगते हैं जब वो फील्ड पे उतरते हैं तो इसीलिए काफ़ी प्लेयर्स तो हमारे फिजिकल थ्रेट पोजेस ही नहीं कर पाते ओपोनेंट्स को। अगर आप हमारे ज़्यादातर प्लेयर्स को देखो they are very slim trim बहुत ही कम फिजिक है उनकी। तो ये थोड़ा सा देखना चाहिए हमारे मैनेजमेंट को भी। Yes I am not saying कि बॉडी बिल्डर ही बना दो हमारे प्लेयर्स को बट प्लेयर की फिजिक फुटबॉल खेलने वाले लेवल तक की तो होनी चाहिए। जैसे हम देखते हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो की फिजिक, अगर हम देखते हैं Benzema, Mohamed Salah, Erling Haaland, Kevin De Bruyne, इन सब प्लेयर्स की फिजिक अगर हम कॉपी कर सकते हैं। इवन अगर हम एशियन प्लेयर्स की फिजिक भी देखें, जो सऊदी, जापान, कोरिया के प्लेयर्स की फिजिक है, तो हम उनके आसपास भी कहीं नहीं आते एज फिजिक वाइज ऑल्सो। तो ये देखने वाली बात है हमारे प्लेयर्स इतनी जल्दी इंजर्ड क्यों हो रहे हैं, क्योंकि ज़रूरी मैचेस में अगर हमारे की प्लेयर्स ऐसे बाहर होते रहेंगे तो कहीं ना कहीं हमारे लिए काफ़ी एक ये नेगेटिव न्यूज़ है before any such big clash. And Uzbekistan वाला मैच हमारे लिए छांगटे के लिए इंडिविजुअली काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला था, क्योंकि Manvir, Mahesh, Sunil Chhetri, where is pace now in our attack line? कुछ तीनों के तीनों अटैकर्स के पास पेस नहीं है, बट यस लिस्टन कोलासो आ सकते हैं, बट स्टिल वो इतने ज़्यादा पेस ही नहीं है, प्लस उनकी फॉर्म भी आधे से ज़्यादा टाइम रहती नहीं है। बट let's hope कि Liston Colaco, Mahesh on that wing and centre forward अगर हमारे सुनील छेत्री हुए तो शायद हम कुछ उस विंग्स से कुछ क्रिएट कर पाएँ, विंग्स से हम थ्रेट पोजेस कर पाएँ, वरना मनवीर के साथ अगर हम जाएंगे महेश एंड सुनील छेत्री तो एक तरीके से वो ख़त्म हमारा अटैक लाइन हो जाएगा। कोई पेस नहीं, कोई ट्रिकरी नहीं, कोई क्विक मूवमेंट्स नहीं हो पाएंगी। But let's hope for the best के इगोर स्टीमैच के पास अच्छा सोल्यूशन हो छांगटे का। तो यही थी आज की वीडियो, अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। Till then.